INDORE शहर ने पुनः एक नया कीर्तिमान स्थापित करते हुए शुक्रवार को टारगेट पॉपुलेशन के अनुसार 100% टीकाकरण वाला शहर INDORE अब बन गया है। कलेक्टर मनीष सिंह के निर्देशन में INDORE जिले में टीकाकरण अभियान अंतर्गत विभिन्न माध्यमों से लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। INDORE में निःशुल्क वैक्सीनेशन शिविर के साथ साथ इन ड्राइव वैक्सीनेशन केंद्र भी शुरू किए गए थे। जन भागीदारी एवं जन सहयोग से चलाए गए इस वैक्सीनेशन अभियान के सफल परिणाम स्वरूप INDORE 100% वैक्सीनेशन वाला शहर बन सका है। नगर निगम आयुक्त प्रतिभा पाल ने बताया कि INDORE शहर में टीकाकरण के लिए टारगेट पॉपुलेशन 18,81,072 थी, जिसकी तुलना में शुक्रवार तक INDORE शहर में 18,82,208 नागरिकों को वैक्सीन का फर्स्ट डोज लग चुका है।
मैंने ठीक है।
मैडम फ्री में लगवाई है।
वैक्सीनेशन में जो INDORE का पॉपुलेशन के आधार पे एक टारगेट था वो लगभग INDORE, अगर मैं नगर निगम सीमा क्षेत्र की बात करूं तो 18 लाख का था। पूरे ज़िले का टारगेट 28 लाख का है। 18 लाख के अगेंस्ट INDORE नगर निगम सीमा क्षेत्र में हम लोगों ने 18,20,000 का कल टारगेट अचीव कर लिया था। लेकिन INDORE में चूँकि कई सारे लोग विभिन्न कारणों से आते जाते रहते हैं, कई प्रयोजन रहते हैं, कॉमर्शियल कैपिटल है madhya pradesh की, तो बहुत सारा फ्लोटिंग पॉपुलेशन रहता है, बहुत सारे लोग मेडिकल सुविधाओं के लिए INDORE विजिट करते हैं या अन्य कार्यों से, तो उन सभी लोगों का वैक्सीनेशन जारी रहेगा। बेसिकली अब हम लोगों का शहर क्षेत्र में जो मेजर फोकस रहेगा वो सेकेंड डोज पर रहेगा। कई सारे लोग, लगभग 70 से 80 हज़ार लोग ऐसे हैं जिनके सेकेंड डोज ड्यू हो चुके हैं, जिनमें कोवैक्सीन भी है और कोविशील्ड भी है। तो अब हम लोगों का फोकस सेकेंड डोज को, जिनका फर्स्ट डोज हो गया उनको सेकेंड डोज कराना रहेगा। प्लस जो रूरल एरिया में लगभग 2.25 लाख आबादी ऐसी है जो अभी फर्स्ट डोज जिनको ड्यू है, तो अगले सप्ताह हम लोगों ने प्लान किया है कि रूरल पे फोकस करते हुए ये 2.25 लाख का भी वैक्सीनेशन कंप्लीट कर लें, ताकि INDORE उन शहरों में, उन ज़िलों में शामिल हो जो 100% कवरेज के साथ में वैक्सीनेट हो चुके हैं। और ये आने वाले समय में जो कोविड नियंत्रण के लिए एक जो महत्वपूर्ण मापदंड है या महत्वपूर्ण ज़रूरत है, तो उसको भी हम लोग इससे भी पार पा पाएंगे। और ये अपने आप में एक बहुत ही अनूठा INDORE की जागरूकता का प्रमाण होगा। ऐसा कोई ज़िला सुनने में नहीं आया जिसने अपने 100% लोगों को वैक्सीनेट किया हो। तो आगे आने वाले सप्ताह में हम लोग इसकी ओर प्रयास करेंगे।